वापस आने के लिए शुक्रिया। ये थर्ड पार्ट है restoration का, बाकी के पार्ट्स आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा और लास्ट पार्ट का लिंक आपको ऊपर आ रहा होगा। आज हम लोग गराज जाके आपको दिखाएंगे हम क्या करने वाले हैं गाड़ी के साथ।
Honey, I'm a perfect 10. Oh, honey,
हम लोग अभी गराज पहुंच चुके हैं। सबसे पहले मैं आपको आप मेरी गाड़ी दिखाऊंगा। पिछले वीडियो में आपको शायद डार्कनेस में उतना नहीं दिखा होगा क्लियरली, अभी एक बार देख लीजिए। मैं इसका डैमेजेस दिखाऊंगा स्लोली। एंड इससे पहले हम लोग चलेंगे दूसरी esteem की तरफ, जिससे हम लोग आउटर बॉडी सोर्स करने वाले हैं। यहाँ पे देखिए, ये है ब्लू कलर की एक esteem मिली है हमको, जिसका बॉडी एकदम फर्स्ट क्लास कंडीशन में है। छोटे मोटे डेंट्स हैं जो वैसे भी अभी डेंटिंग पेंटिंग में कवर हो जाएंगे, मगर इसका जो outer shell है बहुत बहुत बेटर कंडीशन में है। इंटीरियर का आप रहने दीजिए, इंटीरियर में मोस्टली स्वैप करूँगा मेरी गाड़ी के साथ। इंटीरियर में हम लोग देखेंगे जो भी पार्ट्स काम कर रहे हैं वो हम लोग रिटेन करेंगे, बाकी का सब हम लोग मेरी ओरिजिनल गाड़ी से हम लोग ले लेंगे। इसका जो है हम लोग सिर्फ outer shell यूज़ करने वाले हैं, because most of the parts इसके गाड़ी के बहुत इंटैक्ट हैं एंड रस्ट रस्ट फ्री हैं। यहाँ पे देख लो सामने से एक लोग छोटे मोटे डेंट्स हैं। अभी बोनट भी शायद मैं इसका निकाल के वही पुराना पिछला वाला बोनट ही यूज़ करूँगा। फेंडर्स एकदम फर्स्ट क्लास कंडीशन में है, पीछे बहुत छोटा डेंट है, ये डेंट भी पूरा डेंटिंग पेंटिंग में कवर हो जाएगा। लाइट्स भी इसका मिडिल पार्ट जो है इट्स इन वंडरफुल कंडीशन। अभी जो साइड लैम्प जो है, राइट साइड का जो लैम्प है मैं अपने गाड़ी से सोर्स करूँगा again, because that's a new one. यहाँ पे थोड़ा सा डेंटिंग का वर्क हो जाएगा। एंड इसका जो पेंट है, I am thinking I will go with dark blue, because ये बहुत बढ़िया लग रहा है मुझे। And this has always been my favourite colour in Esteem. तो ये मैं आरसी में चेंज कराऊंगा बाद में, I will switch it to blue because I don't like the silver anyway. तो यहाँ पे इंटीरियर ट्रिम्स देख लो आप, पास से एक बार देख लो। इसका कंडीशन अंदर से डस्टेड इसलिए है बिकॉज ये scrap यार्ड में रुकी थी बहुत टाइम से। बोनट भी आप चेक, मतलब डिक्की आप चेक कर लो एक बार। इसका जो डिक्की है, मतलब बूट स्पेस जो भी है अंदर, it's extremely well, nothing is damaged here. ये जो छोटे मोटे आप देख रहे हैं ये तो ऑब्वियसली इतनी पुरानी गाड़ी है तो ऑब्वियसली रहेंगे, बट अंदर का पेंट देखिए आप, it's still intact, everything is fine. जो भी मैटिंग है मैं मैटिंग भी चेंज करूँगा। Matting I will go for new one, बाहर से मैं करवा लूँगा न्यू मैटिंग। यहाँ पे इसका जो क्लोजिंग भी है डिक्की का, it just closes with one little push. Unlike मेरी पुरानी गाड़ी, उसको जितना धक्का मार के बंद करना पड़ता था, इसका जस्ट पुश करने से बंद हो रहा है। तो I am very happy with this shell of this car. And इसका एलॉयज़ भी देखिए, एक एडवांटेज है इसमें मेरे को एलॉयज़ मिल रहे हैं, बिकॉज मैं अगर बाहर से एलॉय ख़रीदूँगा, इवन पुराने एलॉयज़ लूँगा तो मुझे कम से कम बारह से तेरह हज़ार तो लगानी पड़ेंगी, मगर इस गाड़ी में मुझे ऑलरेडी एलॉयज़ लग के मिल रहे हैं, तो विच इज़ ऑसम। यहाँ पे ओडो रीडिंग आप देख लीजिए, it shows ninety two thousand kilometres. Original reading इसका जो है it is ninety two thousand. Everything is original here, even seats are original, beading everything. The front glass is also original, but मैं फ्रंट ग्लास निकाल दूंगा, थोड़ा येलो है। ये जो मेरा गाड़ी है आप देखिए, कल रात को मैंने जो वीडियो दिखाया था आपको, and it's full of rust, पूरा खा चुका है गाड़ी अंदर से रस्ट इसका।
यहाँ पे भी डैमेजेस है सामने, इसको भी हम लोग ठीक कर सकते हैं, मगर मोस्ट ऑफ द गाड़ी जो है प्लास्टर से भरा पड़ा है। अगर हम लोग इसको ठीक करने बैठेंगे तो it will take lot of time and worth नहीं है, बिकॉज गाड़ी का जो है पार्ट बहुत वीक हो चुका है and it's not safe to use this vehicle any more. तो हम लोग इसका इंजन रिटर्न करेंगे, सारा इंजन रिटर्न होगा एंड सारे इंटरनल पार्ट सब रिटर्न होंगे। जस्ट आउटर बॉडी जो है वन पीस में हम लोग इसको ले लेके इसके अंदर अपना इंजन फिट करेंगे। आप देखिए, आपको डोर के डिफरेंसेस में पता चल रहा होगा। आप देखिए किस तरह से इसमें पूरा बॉन्डो एंड प्लास्टर वर्क, जिसको प्लास्टर बोलते हैं, वो प्लास्टर का ही वर्क हो रखा है। अंदर तो इंटैक्ट ही है ऑलमोस्ट। अपना डैशबोर्ड अच्छा है, स्टीयरिंग व्हील अच्छा है। मैं डैशबोर्ड को स्विच करूँगा उस गाड़ी में। I will use the dashboard from this Esteem. इसके टायर्स भी ठीक ठाक हैं, मगर मैं बाद में यूज़ करूँगा, इसको ले जाऊँगा मैं घर। I think this are still okay, emergency use के लिए कभी भी काम आएगा। मगर जो एलॉयस है मैं उसको रखने वाला हूँ, वही एलॉयस मुझे बहुत पसंद आए हैं। I will go for a repaint, alloys का थोड़ा सा रीपेंट करा के वही यूज़ करने वाला हूँ। टायर में भी शायद अभी लाइफ बाकी है, मैं एक बार देखूँगा, क्लीनिंग करने के बाद पता चलेगा। अगले वीडियो में क्लीनिंग जब होगी तो क्लियरली पता चलेगा। तो यहाँ पे पीछे मेरा दोस्त है, तो आज भी वो मेरे साथ ही इज़ अकम्पनिंग मी। तो हम दोनों मिलके एक्चुअली ये गाड़ी रिस्टोर कर रहे हैं। तो उसको भी क्लासिक्स में बहुत इंटरेस्ट है, तो he is thinking he will take Honda City, but अभी के लिए ये प्रोजेक्ट में पहले हम लोग ये कंप्लीट करेंगे। तो आप पहले ये गाड़ी पे कॉन्सेंट्रेट करिए, फिर इसके बाद हम लोग चलेंगे होंडा सिटी की तरफ मोस्टली। यहाँ पे देखिए ये वाला जो टेल मैं बोल रहा था, तो वी विल स्विच दिस. यहाँ पे भी थोड़े बहुत गैप्स हैं पैनल में। This is plastic part anyway, so I am thinking I will get a new bumper. पीछे जो भी है बॉटम, बॉटम पार्ट ये नया मिलेगा ओ ई एम, वो मैं जाके स्विच करूँगा। एंड एलॉयस का कंडीशन देखिए, एलॉय क्रैक फ्री है, एकदम ब्रांडेड एलॉयस है, कंपनी मेड, इसमें कुछ भी आफ्टर मार्केट लगा नहीं है। तो these are all original parts. तो मैं इसके ऊपर सेम कलर का पेंट लूँगा। I will go for a dark blue and I think this looks very beautiful on this car. Comment करके ज़रूर बताना आपको ये कलर कैसा लगा। And if you think this colour suits do let me know. And if you have any other colour in mind, कोई भी दूसरा कलर आपको मन में है तो आप बोल दीजिए। And this is one classic, ये बोनस क्लिप है आप लोगों के लिए। This is a 1967 Vespa that has been restored tastefully by this mechanic. तो हम जो, हमारे जो गाड़ी रिस्टोर कर रहे हैं, जिनका नाम सलीम है, तो ये उनकी गाड़ी है। उन्होंने कहीं ये जंक से Sourced किया था बहुत पहले। ये ऑलरेडी वन एंड हाफ ईयर पहले ये गाड़ी बन चुकी थी, उन्होंने बहुत टाइम से इसको यूज़ भी किया है। So this is a 1967 Italian Vespa. तो ये ऑलरेडी कोई ट्रैक्स में भी जा चुकी है गाड़ी। इसके बारे में भी मैं दिखाऊंगा आने वाले वीडियोस में और भी। कमेंट करके आप बताइए आपको ये गाड़ी कैसी लगी। अगर इसके बारे में जानना है तो मैं ज़रूर, आप कमेंट करोगे तो उसमें रिप्लाई करके आपको बता दूंगा। या तो आप व्हाट्सएप ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हो जो मैंने रिसेंटली बनाया है, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। सो आज के लिए इतना ही था। Stay tuned, hit the bell icon, take care.